वर्ष 2013 में आजी के दिन भारत ने अपने मार्स ओर्बिटर मिशन यानी मंगल यान को श्री हरी कोटा से लॉंच किया था भारत के इस मिशन का खर्च करीब साड़े चार सो करोड रुपे था और ये मिशन पूरी दुनिया का सबसे सस्ता मार्स मिशन था भारत पहले प्रियास में ही मंगल ग्रह पर पहुँचने वाला दुनिया का पहला देश है और इसी के साथ इस रो मंगल पर पहुँचने वाली दुनिया की चौथी अंत्रिक्ष एजिंसी बन गई थी वर्स 2007 में आजी के दिन गूगल अंड्रॉइड मोबाइल उपरेटिंग सिस्टम दुनिया के सामने पेश किया गया था अंड्रॉइड खास तोर पर टैच स्क्रीन मोबाइल डिवाइसिस के लिए बनाए गया था हालनकि इस टेक्नालोजी का इस्तेमाल टेलिविजन, स्मार्ट वाचेज और कारों में भी किया जाने लगा आज अंड्रॉइड दुनिया का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है वर्स 2006 में आजी के दिन एराक के पूर राशपती सद्दाम हुसैन को फासी की सजा सुनाई गई थी सद्दाम हुसैन को 148 लोगों की हत्या का दोशी ठहराय गया था और उन्होंने जुलाई 1989 से लेकर अप्रेल 2003 के बीच लगभग 23 वर्षों तक एराक पर शासन किया था हिंदी और मैथली भाषा के प्रसिद्ध कवी नागारजुन का 1998 में आजी के दिन निधन हुआ था नागारजुन ने 1930 के दशक में अपने साहितिक जीवन की शुरुआत मैथली भाषा में लिखी कविताओं के साथ किया अपनी कहानियों, जीवनी, कविताओं और यात्रा विवरण में जनता से जुड़ी बातें कहने के वज़े से नागारजुन को जन कभी भी कहा जाता था